उत्तर प्रदेश में 2022 में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं और चुनाव भी अब काफ़ी करीब है। इसी क्रम में हम लगातार आपको बख्शी का तालाब विधानसभा के ग्रामीण इलाकों, शहरी इलाकों की ज़मीनी हकीकत से रूबरू करा रहे हैं कि वहां पर कितना काम किया गया है, जो वहां की जनता है उन्हें सरकारी योजनाओं का किस हद तक लाभ मिल रहा है। अब जब चुनाव करीब है तो जनता किस अ, मुद्दे पर वोट देगी, काम पर वोट देगी, नाम पर वोट देगी, यही जानने के लिए आज हम मौजूद हैं राजधानी लखनऊ के गोमती नगर विस्तार के सेक्टर 6 की pilicolony में, जहां के हालात पहले आपको दिखा देते हैं। देख सकते हैं आप कि ये कॉलोनी की एंट्रेंस है, यहीं से कॉलोनी में अंदर आया जाता है और शुरू में ही इतना बड़ा गड्ढा है और उसमें गंदा पानी भरा हुआ है। नाली की सुविधा भी नहीं है, क्योंकि अगर नाली की सुविधा होती तो इस तरीके से यहाँ पर पानी का जमाव नहीं हुआ रहता। लोग मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे कितना विकास हुआ है यहाँ पर।
कोई भी विकास नहीं हुआ यहाँ पे।
कुछ नहीं मिला।
यहाँ मैडम कोई विकास वाला नहीं।
यहाँ कोई विकास नहीं हुआ। कोई विकास नहीं हुआ। कहाँ दिखाई
इतना पानी भरा हुआ है, बुजुर्ग हैं, इधर ही से आना जाना होता होगा, तो क्या परेशानी नहीं होती है?
हाँ हाँ हाँ। बहुत परेशानी है बहुत परेशानी है।
क्या क्या समस्या आती है यार?
हाँ? कोई समस्या है कहाँ गिर जाएँगे गड़हा गुड़ही इधर उधर हम हो कर के जाते हैं। देखते हैं कितना पानी है। आपके सामने है।
क्या कह रही थी मैडम?
ये रहा इधर।
बोल रहे थे यहाँ पानी की भी समस्या है यही सब निकलने सीवर लाइन ही चोक हो गई है। इस वजह से पानी भी नहीं जाता हम लोग निकलने की रास्ताएँ भी बंद हैं।
तो ये बताइए, जो आपके विधायक हैं वो कभी यहाँ आए हैं आज तक?
नहीं आए।
आया तो यहाँ पे कोई नहीं है
कोई नहीं आया।
कोई नहीं आया है।
कोई नहीं आया।
तो आप लोगों ने जो भी समस्या आप लोगों को कॉलोनी में होती है इसकी शिकायत की है कहीं?
किसी से भी शिकायत नहीं कि कोई आया ही नहीं तो शिकायत बोलते किससे?
क्या कहेंगे, क्या क्या समस्याएं हो रही हैं यहाँ पर?
नगर निगम में दो चार बार हम लोगों ने एप्लीकेशन दिया था लेकिन किसी ने यहाँ आया नहीं।
एप्लीकेशन डाला लेकिन फिर भी कोई
और ये इतना गंदा पानी है रियलिटी आपसे बता रहे हैं मैडम कि टोटल ये लेटरिन का पानी है।
अच्छा,
और इसमें अगर किसी का पैर पड़ जाओ गड्ढे है और मेन रास्ता यही है इसको सही कराया जाए।
तो देखिए आपका काम तो आप लोगों के हिसाब से हुआ नहीं, वोट का टाइम आ रहा है, चुनाव आ रहा है, तो इस बार किस बेसिस पर वोट देंगे, किस आधार पर, काम पर या नाम पर?
नहीं।
काम पे
काम पे वोट देंगे नाम वाम पर नहीं देंगे।
तो कोई है आपकी नजर में?
अब हमारी नज़र में कौन है अब जो खड़ा होगा वो देखा जाएगा फिर।
क्या कहेंगी, नाम पर वोट देंगी, काम पर वोट देंगी?
काम पे काम पे काम पे।
काम। तो कौन लग रहा है कि काम कर रहा है?
अगर जो काम कराएगा उसी को वोट दिया जाएगा।
अभी कोई ऐसा है जो आप लोग के लिए काम कर रहा हो?
अभी तो नहीं समझ में आ रहा congress.
congress में है।
congress काम कर रही है, क्या कौन कर रहा है काम?
अरे वो लल्लन लल्लन।
काम कर रहे हैं, आते हैं, आप लोग की
हाँ और इनके पापा
हाँ वो
परेशानियां सुनते हैं।
इनके पापा।
लोग तो आते हैं।
क्यों, क्या कहेंगे, कौन काम कर रहा है, विकास हुआ है यहाँ पर?
तुम्हारे पापा क्या नाम है? राजेंद्र कुमार सैनी।
विकास यहाँ तो अभी तक कुछ नहीं हुआ इनकी सरकार की तबाही है।
तो बताओ ना।
रास्ता देखो क्या है यहाँ कोई विकास नहीं है। अब तो हम सोचते हैं कि lalankumar जी कराएँगे इनको इन्हीं को वोट देंगे हम सब लोग।
अब परेशानी यही है, आप देखते हो।
तो बताइए, किस पर वोट देंगे? नाम पर वोट देंगे, काम पर वोट देंगे?
काम पे।
क्या क्या समस्याएं होती हैं जिसका अभी तक निस्तारण नहीं हुआ है?
सबसे बड़ी समस्या तो आपके सामने है, इस रास्ते से सबका आना जाना है, बाल बच्चे निकलते हैं और इसमें आए दिन आए दिन दो गाड़ियाँ, एक गाड़ी आए दिन आए दिन पलटती रहती है। सबसे बड़ा हमारा लल्लन भैया से यही कहना है, सबसे बड़ी हमारी रास्ता कर दीजिए और रास्ता के अलावा बाद बाकी तो सब लोग अपना सुरक्षित कमा खा रहे हैं, उनसे कोई मतलब नहीं, वोट उनको मिलेगा सबसे लल्लन भैया को। लल्लन भैया से यही कहना है, सबसे बड़ी हमारी रास्ता की सुविधा कर दीजिए। मैं, मेरे छोटे छोटे दो बच्चे हैं, क्यों यहाँ पे सबसे गंदा पानी, अधिक गंदा पानी नाले का निकलता है, सब सारी बीमारियों का गढ़ है।
तो जैसा कि आपने देखा कि हमने यहाँ के लोगों से बात की, इन लोगों ने ये साफ कर दिया है कि जिसका काम है वो उसने तो काम नहीं किया है, ना ही यहाँ पर किसी तरीके का विकास हुआ है। इन लोगों के पास एक विकल्प है कि अगर इनके लिए कोई काम करेगा तो ये अपना वोट उसी को देंगे, जिसमें नाम इन लोगों ने कांग्रेस के lalankumar का लिया है कि आने वाले समय में जो भी समस्याएं हैं अगर उसका निस्तारण उन्होंने किया तो जनता उनका साथ जरूर देगी। फिलहाल के लिए इतना ही। कैमरा पर्सन लकी के साथ मैं शिवांगी, JMD Khabar.